Hey guys, this is Imran and you are watching CYC channel.
Hello friends, welcome back. इस वीडियो में हम थर्ड चैप्टर के लास्ट एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे, यानी कि exercise 3.5 सॉल्व करेंगे। ओके, सो एक्सरसाइज सॉल्व करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe to our channel and press the bell icon for the latest update. तो चलिए शुरू करते हैं। In triangle ABC, A plus B plus C is equal to pi। तो यहाँ पे हमें दिया हुआ है कि एक ट्रायंगल है जिसमें तीनों भी एंगल का एडिशन पाई है, ठीक है, ये तो जनरली हमें पता ही है, ठीक है। Then show that the following. So हमें जो गिवन वैल्यू है उसके बेस पे हमें जो भी गिवन रहेगा उसे हमें प्रूफ करना है। ओके, तो अभी जो हमें यहाँ पे गिवन है, ठीक है, एक ट्रायंगल में तीनों एंगल का एडिशन की वैल्यू पाई है। ओके, अगर हम इसे इस तरह से लिखते हैं A plus B is equal to pi minus C, यानी ट्रायंगल के कोई भी दो angle is equal to pi minus तीसरा एंगल, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम इस पर साइन ऑपरेट करते हैं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, sine of A plus B is equal to sine of pi minus C. Okay, therefore sine of A plus B is equal to, अब हमें पता है कि sine of pi minus theta क्या होता है, साइन थीटा होता है। ओके, यानी कि यहाँ हम लिख सकते हैं साइन सी। तो इससे हमें एक फॉर्मूला मिलता है कि अगर हम ट्रायंगल के कोई भी दो एंगल के एडिशन पे साइन ऑपरेट करें तो हमें तीसरे एंगल के साइन की वैल्यू के इक्वल मिलेगा। ओके, ठीक है, ज़रूरी यहाँ पे ए और बी होना ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है, हम बी और सी लेके sine of B plus C is equal to sine A इस तरह भी ले सकते हैं, ठीक है। कोई भी दो एंगल का एडिशन तीसरे एंगल के इक्वल होगा, ठीक है, साइन फंक्शन में। उसी तरह से अगर हम यहाँ पे हमने कॉस ऑपरेट करें, ठीक है, and cos of A plus B that is equal to cos of pi minus C, तो इसकी वैल्यू हो जाएंगी therefore cos of A plus B is equal to, अब हमें पता है कि cos of pi minus theta क्या होता है, माइनस कॉस थीटा होता है, ठीक है, यानी कि माइनस कॉस सी। तो इससे हमें पता चलता है कि एंगल ट्रायंगल के दोनों भी एंगल के एडिशन में अगर हम कॉस ऑपरेट करते हैं तो वो तीसरे के इक्वल होगा, बस क्या होगा, निगेटिव साइन लगेंगे, बस उनके साइन अपोजिट होंगे। ओके, तो हमें ये दोनों ध्यान में रखना है, sine of A plus B is equal to sine C and cos of A plus B is equal to minus cos C. Okay, उसी तरह से अगर हमने इस वैल्यू में इस इक्वेशन को हम अगर 2 से डिवाइड करते, ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ a by 2 plus b by 2 plus c by 2 is equal to pi by 2। उसी तरह से a by 2 plus b by 2 is equal to pi by 2 minus c by 2। अब हम अगर यहाँ पे हम साइन ऑपरेट करते हैं, ठीक है, sine of a by 2 plus b by 2 is equal to sine of pi by 2 minus c by 2। So अब यहाँ पे पता है कि हमें sine of pi by 2 means 90 minus theta, sine of 90 minus theta cos theta होता है, तो हम इसकी जगह पे हम cos c by 2 लिख सकते हैं, that is equal to therefore sine of a by 2 plus b by 2। यहाँ पे दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, इनको हम कंबाइन भी कर सकते हैं, ठीक है, is equal to हम लिख सकते हैं cos of c by 2। Okay, तो ये बात भी ध्यान में रखना है, ठीक है। या तो हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, sine of a plus b by 2 is equal to cos of c by 2। Okay, तो इसे भी हमें याद करना होगा। उसी तरह से अगर यहाँ पे अगर हम कॉस ऑपरेट करते हैं यहाँ पर और यहाँ पे, यानी कि cos of a plus b by 2 is equal to cos of pi by 2 minus c by 2, तो हमें क्या वैल्यू मिल जाएंगी, cos of a plus b by 2 is equal to, अब यहाँ पे हमें पता है कि cos of 90 minus theta sine theta होता है, तो यहाँ पे हो जाएगा sine of c by 2। Okay, तो ये हमें ध्यान में रखना होगा, ठीक है। अगर एंगल हाफ है, ठीक है, उनकी एडिशन हो रही है, तो साइन की जगह पे हम कॉस को कन्वर्ट कर देंगे और कॉस की जगह पे साइन को कन्वर्ट कर देंगे। ओके, अगर एंगल पूरा पूरा एंगल है, ठीक है, जैसे कि ए प्लस बी, तो साइन की जगह पे साइन रहेगा और कॉस की जगह पे माइनस कॉस आ जाएगा। ओके, तो ये दो और ये दो हमें याद रख लेना है। ओके, इसी की बेस पे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आगे tan का भी आएगा तब हम उसे भी देख लेंगे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ बढ़ते हैं। Now first question, cos 2a plus cos 2b plus cos 2c is equal to -1 minus 4 into cos 2a into cos 2b in sorry -4 cos a into cos b into cos c। ठीक है, ये हमें प्रूफ करना है। हम लेफ्ट हैंड साइड का यूज़ करेंगे। Left hand side is equal to cos 2a plus cos 2b plus cos 2c।
ओके, अब हम यहाँ पे cos A plus cos B का फार्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। यहाँ पे तो फार्मूला हमें याद होना चाहिए cos A into cos A plus cos B का क्या है, 2 into cos of A plus B, ठीक है, यानी कि 2a plus 2b upon 2 into cos of A minus B, that is 2a minus 2b upon 2 plus cos 2c, ठीक है। cos 2 theta का फार्मूला भी हमें याद होना चाहिए, ठीक है। trigonometry के जितने भी फार्मूले हैं, वैल्यूज़ है, रिलेशन है, वो सब हमें याद होना कंपलसरी है, तभी हमें कुछ ये चैप्टर सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि चैप्टर का नाम ही trigonometry है। ओके, तो cos 2c का फार्मूला है हमारे पास 2 cos square c minus 1, okay, that is equal to 2 into cos of, अब यहाँ से हम 2 कॉमन निकालेंगे तो 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा, यहाँ सिर्फ बचेगा a plus b into cos of, उसी तरह से यहाँ से अगर हम 2 कॉमन निकालेंगे तो ये 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा, यहाँ से a minus B बचेगा, okay, plus 2 cos square c minus 1, that is equal to 2 into, हमने अभी देखा है cos of a plus b की जगह पे हम लिख सकते हैं माइनस cos c, तो हम यहाँ पे लिख देंगे minus cos c into cos of a minus b plus 2 cos square c minus 1, that is equal to, अब यहाँ से हम 2 2 cos c common निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ से 2 into cos c common ले लेंगे, तो यहाँ बचेगा cos of a minus b minus है, तो पहले ये टर्म लिख देते हैं cos c then minus cos of a minus b minus 1 बाहर, ओके। तो यहाँ से हमने 2 cos c common निकाला और यहाँ से 2 cos c common निकाला, ठीक है। हमारे पास मिल गया cos c minus cos of a minus b minus 1, that is equal to 2 cos c। जिस तरह से हम cos of a plus b की जगह पे माइनस cos c लिखे, ठीक है, उसी तरह से हम cos c की जगह पे minus of cos a plus b भी लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों भी एक दूसरे के इक्वल है, okay. So cos c in bracket minus of cos a plus b, ठीक है, इसकी जगह पे हमने लिखा है minus cos of a minus b minus 1, okay.
That is equal to ये माइनस हम बाहर कॉमन निकाल लेंगे तो -2 cos c, तो ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, cos of a plus b plus cos of a minus b minus 1, that is equal to -2 into cos c। अब हम यहाँ पे भी डबल से cos a plus cos b का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। तो क्या था, 2 into cos a plus b by 2, यानी कि a plus b ये एंगल प्लस ये एंगल, ठीक है। तो ये a plus b plus a minus b upon 2 into cos of a plus b minus minus a, तो ये minus minus a plus b हो जाएगा upon 2 minus 1। So that is equal to minus 2 into cos c in bracket 2 into cos of यहाँ plus b minus b cancel, 2a upon 2 into cos of यहाँ plus a minus a cancel, twice b हो जाएगा, twice b upon 2 minus 1। So that is equal to -1 को पहले लिख दो, अब ये 2 इंटू 2 हो गया -4, 2 से 2 divide cos A into 2 से 2 divide cos B into cos C. Okay, that is equal to right hand side. So first question हमारा प्रूव्ड हो गया है, ये हमें प्रूव करना था। Then next question, second question, sin A plus sin B plus sin C is equal to 4 into cos A by 2 into cos B by 2 into cos C by 2। ये हमें प्रूफ करना है। So left hand side is equal to, sorry, sin A plus sin B plus sin C, ठीक है। तो यहाँ पे हम sin of A plus sin of B का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। तो क्या है, that is equal to 2 into sin of A plus B by 2 into cos of A minus B by 2। ठीक है, ये जो है हमारा sine of A plus sine of B का फॉर्मूला है। ओके, प्लस साइन सी, ठीक है, अभी इसे साइन सी रहने दो, sine C that is equal to, ठीक है, हमें पता है कि अभी हमने शुरुआत में देखा है sine of A plus B is equal to हम साइन सी लिख सकते हैं, बट वो अगर हम एंगल को हाफ कर देते हैं तो साइन की जगह पे क्या हो जाएगा, वो कॉस हो जाएगा। ठीक है, जैसे कि हमने बताया था sine of A plus B by 2 is equal to cos C by 2। Okay, तो हम यहाँ पे लिख देंगे 2 into cos C by 2 into cos A minus B by 2 plus sine C. So हम यहाँ पे साइन सी की जगह पे हम साइन 2 थीटा का फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। फॉर्मूला कुछ इस तरह से है, sine 2 theta is equal to 2 sine theta into cos theta. Okay, अगर थीटा डबल है तो उसको हम सिंगल लिख देंगे। ओके, अब यहाँ पे क्या है, सिर्फ साइन सी है तो इसे हमें क्या करना पड़ेगा, इसका हाफ करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 2 into sine C by 2 into cos C by 2। Okay, so अब हम यहाँ से 2 into cos C by 2 दोनों टर्म्स में से कॉमन निकाल लेंगे। Okay, that is equal to 2 into cos C by 2 common ले लेंगे तो यहाँ बचेगा cos of A minus B by 2 plus sine of C by 2। Okay, that is equal to 2 into cos C by 2 into cos of A minus B by 2 plus, अब साइन सी बाई 2, जिस तरह से हमने sine of A plus B by 2 की जगह पे कॉस सी बाई 2 लिखा है, ठीक है, उसी तरह से हमारे पास फॉर्मूला है cos of A plus B by 2 is equal to sine C by 2 होता है, तो हम साइन सी बाई 2 की जगह पे ये वैल्यू लिख सकते हैं, तो हम ये लिख देंगे that is equal to cos of A plus B by 2। Okay, that is equal to 2 into cos C by 2 in bracket, अब हम यहाँ पे cos A plus cos B का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। ओके, तो क्या हो जाएगा 2 into cos A plus B by 2। Okay, तो ए की जगह पे क्या है, A minus B by 2, तो A minus B by 2 plus A plus B by 2, A plus B by 2 upon 2। Okay, into cos of A minus B, तो A minus B, A minus b by 2 minus of a plus b by 2 upon 2। Okay, that is equal to 2 into cos c by 2 into 2 into cos। अब यहाँ पे दो अलग अलग टर्म है, दोनों के नीचे 2 है, तो इन दोनों को हम कंबाइन कर सकते हैं, that is a minus b plus a plus b, ठीक है। तो minus b plus b cancel हो जाएगा, a plus a twice a, तो यहाँ पे हो जाएगा twice a upon 2 upon 2, okay, into cos of, उसी तरह से ये दोनों भी टर्म कंबाइन हो जाएंगी, यहाँ पे माइनस ऑपरेट हो जाएगा तो ये माइनस ए माइनस बी हो जाएगा, ठीक है। So plus a minus a cancel हो जाएगा, तो minus b minus b minus twice b, denominator में 2 है और उसके डिनोमिनेटर में 2, okay, that is equal to 2 into cos c by 2 into 2 into cos of, ठीक है, ये 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा, या ये 2 से हम ये भी 2 डिवाइड कर सकते हैं, एक ही बात है। तो क्या मिलेगा हमको cos of a by 2, okay, into cos। अब हम यहाँ पे 2 से 2 डिवाइड कर देंगे। अब जो कि यहाँ पे माइनस है, ठीक है, हमें पता है कि जो कॉस है हमारा इवन फंक्शन है, अगर एंगल माइनस भी रहा तो उसकी वैल्यू प्लस ही आती है, तो हम इसकी जगह पे सिर्फ b लिख सकते हैं, ओके, माइनस को हटा सकते हैं, b by 2, okay. So that is equal to 2 into 2 4 cos a by 2 into cos b by 2 into cos c by 2, okay, that is equal to right hand side, hence proved. Then next question, third question, cos A plus cos B minus cos C is equal to 4 into cos A by 2 into cos B by 2 into cos C by 2 minus 1, ठीक है, ये हमें प्रूफ करना है। हम लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, left hand side is equal to cos A plus cos B plus sorry minus cos C, ठीक है। Then अब हम यहाँ पे cos A plus cos B का फॉर्मूला लगाएंगे, okay, so that is equal to 2 into cos A plus B by 2, तो A plus B by 2 into cos of A minus B by 2, okay, A minus B by 2 minus cos C, ठीक है, cos C।
Okay, so that is equal to 2 into, अब हमें पता है cos of A plus B by 2, इसकी जगह पे हम लिख सकते हैं साइन सी बाई 2, तो यहाँ पे हम लिख देंगे sine c by 2 into as it is cos of A minus B by 2, okay, b by 2 minus cos c A। Okay, तो यहाँ पे हम cos 2 theta का फार्मूला यूज़ करेंगे। तो cos theta का फार्मूला कुछ इस तरह से है, cos 2 theta is equal to 1 minus 2 sine square theta. Okay, अगर cos 2 theta है तो 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर हम लेंगे इसका आधा, यानी कि 1 थीटा। ओके, तो जैसे कि यहाँ पे हमारे पास c है तो c का आधा हम c by 2 use करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 1 minus 2 sine square c by 2। Okay, that is equal to 2 sine c by 2 into cos of a minus b by 2। यहाँ पे माइनस ऑपरेट कर देंगे तो ये माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, 2 sine square c by 2 और ये माइनस 1 हो जाएगा। ओके, अब हम ये दो टर्म में से 2 sine c by 2 common निकाल सकते हैं, तो 2 into sine c by 2 in bracket cos of a minus b by 2 plus यहाँ पे रहेगा सिर्फ sine c by 2 minus 1, that is equal to 2 into sine c by 2 in bracket cos of a minus b by 2 plus अब sin c by 2। तो ठीक है, sin c by 2 की जगह पे हम cos of a plus b by 2 लिख सकते हैं, तो हम ये लिख देंगे so cos of a plus b by 2 minus 1 that is equal to 2 into sine c by 2। अब ब्रैकेट में हम cos a plus cos b का फॉर्मूला फिर से यूज़ करेंगे, तो ये हो जाएगा 2 into cos of a plus b that is a minus b by 2 plus a plus b by 2 upon 2 into cos a minus b that is a minus b by 2 minus a plus b by 2 upon 2 minus 1। Okay, so that is equal to 2 into sin c by 2 in bracket 2 into cos of, अब यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है तो ये दोनों टर्म कंबाइन हो जाएंगी, that is a minus b plus a plus b. Okay, so minus b plus b get cancel, a plus a twice a, denominator में 2 कॉमन हो जाएगा upon 2, okay, into cos of same ये दोनों टर्म भी कॉमन हो जाएंगे, कंबाइन हो जाएंगी तो ये माइनस ऑपरेट हो जाएगा तो ये माइनस ए माइनस बी हो जाएगा। So a minus b minus a minus b, that is plus a minus a get cancel, minus b minus b हो जाएगा माइनस ट्वाइस बी, डिनोमिनेटर में 2 है upon 2 minus 1। Okay, so that is equal to, यहाँ पे हम 2 into c by 2 से इसको मल्टीप्लाई में चाहिए तो हम साथ में लिख देंगे 2 इंटू 2 4, इसको लास्ट में लिखेंगे, ठीक है। कॉस ऑफ ये 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा, ए बाई 2 बचेगा, cos of a by 2 into 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। कॉस हमारा इवन फंक्शन है, ठीक है, अगर एंगल माइनस भी रहे तो उसकी वैल्यू प्लस ही आती है, तो हम यहाँ पे माइनस को हम हटा सकते हैं, ठीक है, यानी कि हम यहाँ पे लिख देंगे सिर्फ cos of b by 2, okay, into sine c by 2 minus ये 1, ठीक है। सो ये हमें प्रूफ करना था, that is equal to right hand side, hence proved. Okay, then next now fourth question, sin square a plus sin square b plus sin square c is equal to 2 sin a into sin b into sin c. Okay, so यहाँ पे हम लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, left hand side is equal to sin square a plus sin square b plus sin square c. Okay, अब sin square a की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, ठीक है, हमारे पास एक फॉर्मूला है cos 2 theta का, cos 2 theta is equal to 1 minus 2 sin square theta, ठीक है। तो इसे हम लिख सकते हैं, अगर इसको इधर ले लिए तो 2 sin square theta is equal to 1 minus cos 2 theta हो जाएगा, therefore sin square theta is equal to 1 minus cos 2 theta upon 2। तो sin square theta की जगह पे हम लिख सकते हैं 1 minus cos 2 theta upon 2, ठीक है। तो हम इसी का यूज़ करेंगे, तो साइन स्क्वायर ए की जगह पे हम लिखेंगे 1 minus cos 2a upon 2, sine square b की जगह पे लिखेंगे हम 1 minus cos 2b upon 2, और इसकी जगह पे हम लिखेंगे 1 minus cos 2c upon 2। Okay, so that is equal to, अब तीनों के डिनोमिनेटर सेम है तो तीनों भी टर्म कंबाइन हो जाएंगे। So 1 plus 1 plus 1 that is 3। ओके, नहीं तो हम एक काम करेंगे, इसकी जगह पे इसे अभी रहने दो, इसे अभी साइन स्क्वायर सी रहने दो। ओके, यहाँ पे तो 1 plus 1 2 2 minus cos 2a minus cos 2b upon 2 plus sin square c। Okay, that is equal to दोनों को सेपरेट कर दिया अगर हमने तो ये हो जाएगा 2 by 2 1 minus, यहाँ से माइनस कॉमन -1/2 कॉमन निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा cos 2a plus cos 2b plus sin square c। Okay, क्या करें हमने यहाँ पे 2 और ये दोनों टर्म को सेपरेट करें तो 2 बाई 2 हो गया 1। अब ये दोनों टर्म में माइनस माइनस है तो हमने क्या करें यहाँ से -1/2 कॉमन निकाल ली, ठीक है। तो क्या बचा cos 2a plus cos 2b, okay, plus sin square c, ठीक है। अब यहाँ पे हम cos a plus cos b का फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, 1 माइनस 1/2 क्या है 2 into cos of a plus b that is 2a plus 2b upon 2 into cos of a minus b that is 2a minus 2b upon 2 plus sin square c. So that is equal to 2 2 get cancel, 1 minus, अब यहाँ से हम 2 कॉमन निकालेंगे तो 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा, सिर्फ बचेगा cos of a plus b into cos of, उसी तरह से यहाँ से हम 2 कॉमन निकाले तो 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा cos of a minus b plus sin square c। Okay, so that is equal to 1 plus sin square c हम पहले लिख देंगे, माइनस, अब cos of a plus b है, ठीक है, इन ब्रैकेट इंटू ए, ठीक है, ब्रैकेट हटा दो नहीं तो cos of a plus b है, ठीक है, हमें पता है cos of a plus b is equal to minus cos c लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला है माइनस कॉस सी, तो माइनस माइनस ये हो जाएगा plus cos c into cos of a minus b, ठीक है। अब हमें पता है यहाँ पे हमें माइनस साइन स्क्वायर सी चाहिए था। ओके, इसका मतलब तो ये यहाँ करेक्शन कर लेना क्वेश्चन में, यहाँ माइनस साइन स्क्वायर सी। ओके, तो ये माइनस है, यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस हो जाएगा। ओके, ध्यान में रखना, ये मिस्टेक होगी ज़रा सी, माइनस माइनस, ठीक है। तो हमें जैसे कि पता है कि sine square theta plus cos square theta 1 होता है, तो 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा की जगह पे हम लिख देंगे कॉस स्क्वायर थीटा यानी कि c plus cos c into cos of a minus b. तो यहाँ से हम कॉस सी कॉमन निकाल लेंगे, क्या मिल जाएगा हमें, that is equal to cos c common निकालने पे हमें मिल जाएगा cos c plus cos of a minus b. Okay, so उसी तरह से cos c into cos c की जगह पे हम लिख सकते हैं minus cos of a plus b plus cos of a minus b. Okay, इसकी जगह पे हमने ये लिखा, ठीक है। अब हम यहाँ पे cos a minus cos b का फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। ठीक है, ये माइनस है तो यानी cos a minus cos b, a की जगह पे a minus B है और b की जगह पे a plus B है। ओके, तो ये हो जाएगा cos c into 2 into cos of a plus b, ठीक है। A क्या है, ये है, तो a minus b plus a plus b, ठीक है, upon 2 into cos of a minus b, that is a minus b minus a plus b, ठीक है। तो ये भी माइनस बी हो जाएगा upon 2। Okay, that is equal to cos c, ठीक है, पूरी एक ही टर्म होगी तो ब्रैकेट लिखने की ज़रूरत नहीं है, इंटू 2। अब ये minus b plus b get cancel, cos of twice a upon 2 into cos of plus a minus a get cancel, b minus b minus twice b upon 2। Okay, that is equal to 2 into cos of 2 2 get cancel, a by 2, sorry a into 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। कॉस इवन फंक्शन है, अगर एंगल माइनस बी रहे तो उसकी वैल्यू प्लस ही आती है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कॉस ऑफ बी। ओके, ये माइनस को हटा भी सकते हैं हम, ठीक है, इंटू कॉस सी, ठीक है, that is equal to right hand side, hence proof. So यहाँ पे हमारे एक्सरसाइज के 4 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। हम रिमेनिंग क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। अब आप यहाँ तक पहुँच ही चुके हैं तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।